आज मैं बना रही हूँ भरवा मिर्ची के पकोड़े, वो भी पनीर और आलू की स्टफिंग के साथ। ये पकोड़े अंदर से एकदम सॉफ्ट होते हैं खाने में और बाहर से एकदम क्रिस्पी होते हैं। मैंने वीडियो में कुछ टिप्स शेयर की है, आप वो टिप्स को फॉलो करके पकोड़े बनाओगे तो आपके भी पकोड़े एकदम टेस्टी बनेंगे, जैसे कि मैंने बताया, बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो चलो भरवा मिर्ची के पकोड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। भरवा मिर्ची के पकोड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बड़ी वाली मिर्ची ली है। ये मार्केट में बहुत इजीली मिल जाती है। हम गुजराती इसे भावनगरी मिर्ची बोलते हैं। ये खाने में बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। मिर्ची को मैंने साफ पानी से धोकर एक कपड़े से उसे पोंछकर सुखा लिया है। अब क्या करेंगे ना, मिर्ची को हम बीच में से कट लगाएंगे और एक बड़ी चम्मच की मदद से इसके सारे बीज निकाल देंगे। मिर्ची के बीज थोड़े कड़क होते हैं, अगर हम बीज नहीं निकालते हैं ना तो ये खाने के टाइम पे दांतों में आते हैं या तो फिर दांतों में फंस जाते हैं, तो तभी मज़ा नहीं आता। इसलिए मैं सारे बीज यहाँ पर निकाल दे रही हूँ। एक एक करके मैंने सारे मिर्ची के बीज निकाल लिए हैं। आपको बताती हूँ कितने सारे बीज निकले हैं। देखो, मिर्ची को हम फ्राई करने वाले हैं, इसलिए हम बैटर तैयार कर लेते हैं। बैटर के लिए मैंने यहाँ पर एक कप बेसन लिया है और तीन चम्मच चावल का आटा लिया है। उसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच हल्दी डालकर थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालकर हमें एक स्मूथ बैटर तैयार करना है। मैंने एक कप बेसन लिया था तो यहाँ पर मैं एक गिलास पानी का यूज़ कर रही हूँ। अभी इसे ना हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। चम्मच से बैटर के अंदर के लम्स जो है ना वो फ्री नहीं हो रहे थे, इसलिए फिर मैंने चम्मच को हटा के विस्क की मदद ली और बैटर एकदम स्मूथ तैयार हो गया है। अभी हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग के लिए मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, उसे हम कद्दूकस कर लेंगे। और मैंने यहाँ पर पनीर लिया है। पनीर मैंने सौ ग्राम जितना लिया है, उसे भी मैंने हाथों से क्रश करके इस आलू के अंदर मिक्स कर लिया है। फिर मैंने इसके अंदर आधी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया जीरा पाउडर और थोड़ा सा मैंने चाट मसाला डाला है और नमक मैंने स्वाद अनुसार डाला है और आधी चम्मच से भी कम मैंने आमचूर पाउडर डाला है। सभी चीज़ों को डालकर मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। स्टफिंग भी तैयार हो गया है। अब क्या करना है ना, ये स्टफिंग को हमें थोड़ा-थोड़ा लेना है और एक-एक मिर्चियों में भर लेना है। ये स्टफिंग को हमें एकदम अच्छे से भरना है, मिर्ची खाली नहीं रहनी चाहिए। उंगली की मदद से हमें आराम-आराम से इस स्टफिंग को लेना है और थोड़ा-थोड़ा करके हमें भरते जाना है। जैसे मैं स्टफिंग भर रही हूँ ना, बस उसी तरीके से भरना है। ये पनीर और आलू की स्टफिंग वाली भरवा मिर्ची बहुत टेस्टी लगती है खाने में। आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये बहुत अच्छी लगेगी। मैंने एक-एक करके सारी मिर्चियाँ भरकर अच्छे से तैयार कर ली है। अब क्या करेंगे ना, ये मिर्चियों को साइड में रखेंगे और एक कढ़ाई में तेल गरम करने रखेंगे। मिर्ची फ्राई करने के लिए आप कढ़ाई थोड़ी बड़ी लेना ताकि मिर्ची अच्छे से फ्राई हो सके। मैंने गैस ऑन कर लिया है और तेल गरम हो गया है। अभी एक एक करके हम है ना ये बैटर में मिर्ची को डिप करते जाएंगे और ये गर्मा गर्म तेल में हम डाल देंगे। मिर्ची या तेल में डालने के टाइम पे गैस की फ्लेम को हाई रखना है और फिर तुरंत ही हमें मीडियम कर लेना है ताकि मिर्ची अच्छे से क्रिस्पी बन पाए।
एक मिनट के बाद हमें ये जारे की मदद से मिर्चियों को उलट-पुलट कर लेना है ताकि ये चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो जाए। मिर्चियाँ फ्राई हो गई है। अभी इसे ना मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और बाकी की मिर्चियों को भी हम फ्राई कर लेते हैं। दिख रही है ना एकदम मस्त, मुंह में पानी आ जाए, देख के खाने का मन हो रहा है ना। ये सच में बहुत खाने में टेस्टी बनती है। आप भी इसी तरीके से मिर्ची बनाकर ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपने जब मिर्ची बनाई थी तब कैसी बनी थी। एक मिर्ची काट के दिखाती हूँ तो आपको भी समझ में आ जाएगा कि ये ऊपर से कितनी क्रिस्पी और अंदर से कितनी सॉफ्ट बनी है। पनीर आलू की स्टफ वाली भरवा मिर्ची मुझे तो बहुत पसंद है खाने में। आप भी इसे ज़रूर एक बार ट्राई करना। ये मिर्ची को आप सॉस के साथ या तो फिर ग्रीन मिर्ची के साथ या तो फिर ऐसे ही खा सकते हो। आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ये गरम गरम भरवा मिर्ची के पकौड़े मैंने भी टेस्ट करी, ये सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे।